इंडिया वर्ड से इंग्लेंड के बीच पहला टेस्ट मुकाबला जो राजीब गांधी किर्केट स्टेडियम हैतरावाद में खेला जाएगा इस गराउंड पे रन के साथ अच्छे खासे बिकेट भी गिर जाते हैं और स्पीनर को जादा मदद मिलते हैं आज के इस मैच का ग्राइन लिग और स्मॉल लिग की लॉजिकली टीम बनाने वाले हैं क्योंकि टेस्ट मैच का कंडिसन अलग हो जाता है कभी कभी ऐसा होता है कि एक टीम बड़ा स्कोर बना देते हैं और सामने वाली टीम उसी रन को बनाने में दो बार आल आउट हो जाते ह आपने देखा इंडिया और साथ अफरीका के बीच जो पिछला सीरीज खिला गया था उसमें साथ अफरीका चारसो आठ रन बनाए थे और इंडिया इसी रन को बनाने में दो बाड़ा लाउट हो गए उस से पहले इंडिया और वेस्टंडीच के बीच मैच हुआ इंडिया 421 रन बनाये थे और वेस्ट अंडीज चेस करने में दो बार आल उठ हो गए तो इस तरह का कंडिशन हो सकता है इसके लिए दोनों टीम के प्लेंग 11 को समझना होगा तो आज के इस वीडियो में दोनों टीम के एक एक प्लेयर के स्टेट के साथ प्लेयर के बैटल समझाने वाला हूँ जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि कौन से बॉलर किस बैस्टमन को परिशान करते हैं जिससे आप पता लगा सकते हो कि आज के मैच में किस किस प्लेयर का परफॉर्म आ सकता है तो इसे प्लेयर को अपने टीम में रखना है साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन का भी बेस्ट च्वाइस बताने वाला हूँ जिसका आज के मैच में अच्छा खासा परफॉर्म आ सकता है तो वीडियो को बिनाइस कीप किये सुरू से अंतक देख लेना और लाइक जरूर करना लाइक करने के साथ चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना साथ में बेल आइकन को दबा देना ताके मैं कोई भी वीडियो डालू तो आपको सीधा नोटिफिकेशन में मिलता रहे जो सबसे इंपोटेंट रहता है वो है मेरा टेलिग्राम जोईन करना जहां टौश के बाद कोई भी निउस अपडेट आते हैं वो तो बताया ही जाता है साथ में स्मॉल लिग और गरान लिग की फाइनल टीम टेलिग्राम पे ही दिया जाता है अब आसानी से डिस्क्रिप्सन और फिस्ट कमेंट पे पिन अप लिंक कर दिया हो आप वहाँ से जाकर जोईन हो सकते हैं और जैसे ही आप मेरा टेलिग्राम जोईन करना तो आप स्क्रॉल करके देख लेना कि किस तरह की टीम रहती है मेरा किस तरह का व्यूंस होता है वैसे इस Girond पे ज़्यादा मैच नहीं खेले गए हैं इंटरनेशनल के टेस्ट मैच जबकि इस Girond पे एबरेज स्कोर यहाँ पे पहले इनिंग का 404 का है जबकि चेस करने वाली टीम का 377 का है वही सिकेन इनिंग में 205 का है जबकि चेस करने वाली टीम का 171 का है इस Girond पे हाई स्कोर जो है वह 687 का है छे बिकेट पर यह इंडिया का है जबकि लोई स्कोर की बात करे 75 पे पूरी टीम आल आउट हो चुके हैं पांच मैच में फर्स्ट बैटिंग करने वाले दो और सिकेन बैटिंग करने वाले दो मैच को विन किये हैं एक मैच टाई रहा है तो यह Girond का रिपोर्ट है वैसे इंडिया और इंग्लेंड के Head to Head मैच की बात करें टोटल 10 मैच खेले गए हैं दोनों टीम 5-5 मैच को विन किये हैं वैसे Recent का Perform देखोगे इंडिया का तो लास्ट के 5 मैच मेच मेच को विन किये हैं और 2 मैच को लॉस किये हैं और 1 मैच टाई रहा है जबकि England का भी वैसा ही Convention है लास्ट के 2 मैच को विन किये हैं एक Draw हुआ है और 2 मैच को लॉस भी किये हैं तो वैसे दोनों टीम बरावरी का है, लेकिन दोनों टीम के जो प्लेइंग 11 हैं, उसमें कंडिसन लग जाते हैं। इंडिया के प्लेइंग 11 की बात करें, रोहिस सर्मा के साथ जैसवाल ओपनिंग करेंगे, सुबम गिल है, केल राहुल, स्रेस अईयर, भारत, रबिंदर जडेजा, अस्वीन, अक्षर पटेल, जस्परीत, बुमरा, मुहम्मद सिराज, तो ये इनके पॉसिबल प्लेइंग 11 ह वैसे मेरे स्मॉल लिक के टीम में इंडिया के तरफ से 6 प्लेइर होने वाले हैं, जिसमें सुबम गिल और रोहिस सर्मा रहेंगे, साथ में जडेजा, अस्वीन, बुमरा और सिराज, तो ये 6 प्लेइर हैं, लेकिन इसके लिए कंडिशन जरूर समझ लेना, इसमें एकाग प्लेइर चेंज भी कर सकते हो, उसके लिए आपको कंडिशन बता देता हूँ, इंग्लैंड के पॉसिवल प्लेइंग 11 की बात करें, तो जैक क्रॉली के साथ बेन डॉकेट आपनिंग करेंगे, ओली पॉप है, जॉयरूट है, लॉरेंस है, बैने स्टॉक, बेरेस्टो, र प्लेइंगे, और उसके बाद आप रिहान आहमद को ले सकते हो, जो यूनिक पिक रहेंगे, शाथ में आप मार्क वूर्ड को ले सकते हो, अगर यहां पर रिस्क लेना नहीं चाहते हैं, तो अंडर्सन को ले सकते हो, तो यह मेरे 5 प्लेइर रहने वाले हैं, लेकिन इसके प्लेयर का stat जरूर देख लेना और यहां पे जैसे मैं जोई रूट से start कर रहा हूं तो यहां पे top 3 को flop किया हूं तो फिर बुम्रा और सिराज जो starting में ball कराएंगे तो फिर वो important हो सकते हैं तो इसके लिए जब आप stat देखोगे प्लेयर के battle देखोगे तब आपको समझ में आएगा इंडिया के प्लेयर की battle की बात करें रोहिस सर्मा को जो परिशान करते हैं जैक लीच है जो की 196 पे चार बार उट किये हैं उसी तरह रोबिंसन है जो की 242 बाल पे तीन बार उट किये हैं और अंडर्सन है जो की 291 बाल पे एक बार उट किये हैं वही स्रेस आयर को देखोगे तो अंडर्सन है जो की 8 बाल पे एक बार उट किये हैं जब कि सुबम गिल को अंडर्सन 62 बॉल पे चार बर और जैक लीच है जो की बिरासी बॉल पे एक बार वही क्याल राहुल को अंडर्सन 238 बॉल पे टीन बार और रोबिंसन जो की 998 बॉल पे दो बार तो जिन्रली आप देखोगे कि अंडर्सन है जो कि लगभग इंडिया के सारे टॉप अडर को परिसान करते हैं तो अंडर्सन को लेकर चलना है अपने टीम में वही इंग्लेंड के प्लेयर के बैटल की बात करें जैक क्रेली हैं जो कि आपनिंग करते हैं अक्षर पटेल 43 बॉल पे 3 बार आउंट किये हैं जस्परीद बुम्रा 64 बॉल पे 3 बार और असवीन 19 बॉल पे 1 बार उसी तरह बैने स्टॉक को रविंद असवीन 186 बॉल पे 4 ब पे 3 बार असवीन 161 बॉल पे 2 बार तो ये प्लेयर के बैटल थे इंग्लेंड का इंडिया के बॉलर की तरफ से तो आप देख लिए लगबग कुछ प्लेयर का तो अंदाजा मिल ही गया होगा कि जनरली कौन से बॉलर टकरा रहे हैं वैसे की प्लेयर आज के मैच में होने आठेश वाले हैं असवीन साथ में जडेजा रहेंगे जोयरूट लीच और रोहित शर्मा साथ में अक्छर पटेल डॉक इट रहेंगे आप यहाँ पे सिराज को भी जोर सकते हो सिराज कभी कभी चलते हैं तो यह काफी ज्यादा भी केक्ट कालते हैं तो इस सिराजना लेक करेंगे चलना और लगभग सारे आपके ओपोनेंट के टीम में रहेंगे बांकी प्लेयर इसमें एड़ करना है तो यह इसमाल लिग के की प्लेयर का हो या सेफ प्लेयर का हो यह आपके इसमाल लिग के रहेंगे जबकि ग्रान लिग में आप असवीन जडेजा जबकि लीच औ कर बांकी प्लेयर को रूटेट करके ट्रम कार्ड खिलाडी एड़ करके अब टीम बना सकते हो तो उसका कंडिशन जान लेना जब कि कैप्टन के बात करूँ तो अस्वीन आज के मैच का बेस्ट ऑप्सन है साथ में जड़ेजा रूट और अंडर्सन को भी आप गराण लिग म में एड़ कर सकते हो क्योंकि विकेट कीपर में केल राहूल रहने वाले हैं जो कि आपको विकेट कीपर से पौइंट की बात करें रौहीस सर्मा है recent पर्फांट देख रहे हो कि टेस्ट में उस तरह का परफांट नहीं है यहां पे लाष्ट मैच जो खेले हैं पहले इंग म उस तरह का आकरा नहीं है लेकिन recent में काफी form में चल रहे तो आप safely small league में जा सकते हो कि लगभग आपके सारे opponent ले कराएंगे कुछ grand league में drop कर सकते हो वैसे head to head 8 match खेले हैं 713 run 51 का average है जबकि इस ground पे match नहीं खेल अगले player जैसे सवाल है recent perform देखो के last के match में जो खेले हैं पहले inning में 0 और second inning में 28 run उसे पहले 5 run और second inning में 17 run उसे पहले 171 run और second inning में 0 run उसे पहले 12 run है तो ये decent perform है head to head और venue का कोई भी experience नहीं है जबकि अगले player सुबम गिल हैं सुबम गिल का भी देख सकते हो last के match में पहले inning में 36 run मारे थे उससे पहले 10 उससे पहले 2 run और second inning में 26 run उससे पहले 0 और second inning में 6 run उससे पहले 13 run और second inning में 18 run तो इस तरह से आप देख सकते हो क्यूंकि मैं जब बताने लगूँगा तो वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा अब देख सकते हो hate to hate 5 match में इनका 140 run है 17 का average है venue पे match नहीं खेले हैं जबकि अगले player की बात करूँ recent perform अब देख सकते हो 0 run last के match में मारे है second inning में 8 run उससे पहले 4 run और second inning में 101 run उससे पहले 17 run उससे पहले 1 run जबकि उससे पहले 20 run second inning में 0 run इस तरह का perform है hate to hate 12 match खेले हैं 847 run है 38 का average है venue पे 2 match खेले हैं 49 run है तो ये देख सकते हो जबकि अगले player stress आयर है recent perform देखोगे इनका भी कुछ खास नहीं है floppy है जबकि hate to hate 1 match खेले हैं 34 run है venue का कोई भी experience नहीं है अगले player भरत है recent perform इनका भी खराब है वैसे player अच्छे हैं लेकिन small league में इनका जगा नहीं बनता है grand league में आप try कर सकते हो जबकि अगले player जडे जा है recent perform काफी अच्छा है run के साथ ये wicket भी निकालते हैं और wicket में consistent है 3-3 wicket निकाल ले है 4 wicket निकाल ले है तो इस तरह से balling तो करते ही है जबकि batting से भी मोका मिलता है तो run बना देते हैं तो safe option है try कर सकते हो head to head 13 match खेले है 74 wicket है जबकि venue पे कोई experience नहीं है तो head to head में काफी करमक है और अक्सर wicket मिलता है उसी तरह asween है recent perform देखोगे तो यहाँ पे last के match में पहले inning में wicket नहीं मिला जबकि second inning में मिला है उसे पहले 5 wicket और second inning में 7 wicket उसे पहले 1 wicket second inning में 6 wicket उसे पहले 1 wicket second में 3 wicket तो काफी गजब का है और captain wise captain के भी based option बनेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग batting को favor देंगे जबकि इस ground पे उतना अच्छा batting होता नहीं है balling को ले कर चलना baller ज़्यादा wicket निकालेंगे आपको ज़्यादा point देने वाले है वैसे head to head 13 match खेले है 74 run है जबकि venue पे 2 match खेले है 9 wicket है तो काफी अच्छा है जबकि अगले player अक्षर पर टेल है जिनका recent perform आप देख सकते हो कि कुछ खास नहीं है head to head 13 match खेले है 27 wicket है जबकि venue पे कोई experience नहीं है अगले player मुहमद सिराज है recent perform last के match जो खेले है 6 wicket निकाले है और सिकैन इनिंग में 1 wicket उससे पहले 2 wicket जबकि उससे पहले 1 wicket उससे पहले भी 1 wicket तो मतलब उतना खास नहीं है टेस्ट में कभी-कभी ये थौक में निकालते हैं तो इसलिए safe रहेंगे आपके लगभग सारे ओपोनेंट ले कर आएंगे अभी फिलहाल जो ODI T20 समय अच्छा कर रहे है तो इसलिए सभी लोग ले कर आएंगे आप ट्राइ कर सकते हो जबकि अगले प्लियर जस्परीत भूम रहा है recent perform recent perform देख सकते हो last के match में 2 wicket second inning में 6 wicket उससे पहले 4 wicket उससे पहले 2 wicket उससे पहले 3 wicket तो इस तरह का perform है ये भी consistent है वicket निकालते ही है hate to hate 10 match में 42 wicket है venue पे match नहीं कहले है तो ये इंडिया के player के stat थे England के player के stat की बात करे तो Jack Crowley है जो की opening करते है recent perform देख रहे हैं last के match में पहले इनिंग में 73 run और second में 22 run उससे पहले 189 run मारे है उससे पहले 44 second में 33 तो काफी consistent है और ये grand league के trump card खिलाडी बनने वाले है जिनका selection लो रहेगा और opening करने वाले है अगर second में भी कुछी wicket गिरते हैं तो भी इनकी batting रहेगी hit to hate 4 match खिले है 155 run है 19 coverage है venue पे match नहीं कहले है इंडिया के खिलाप अभी तक चार match के लिए है चारो के चारो match में flop है तो उस condition में आप drop कर सकते हो लेकिन वैसे recent perform में अच्छा कर रहा है तो आप भी कर सकते हो grand league में वैसे band dockett है recent perform देख सकते हो last के match में 42 उससे पहले 41 और इसी तरह से perform देख सकते हो hit to hate 2 match के लिए 18 run है मैं तो drop भी करने वाला हूँ आप चाहें तो grand league में try कर सकते है early pop है recent perform काफी अच्छा है एक match में दोड़ा सतक भी लगा है उससे पहले 42 run 31 run तो इस तरह का perform है कुछ बड़ा perform नहीं है hit to hate 8 match में इनका 300 run है 20 का average है venue पे कोई match नहीं खेले अगले player joy route है जो कि इंग्लेंड की तरफ से काफी consistent और अच्छे player है वैसे recent perform इनका भी ठीक नहीं है hit to hate 19 match में इनका 1915 run है 56 का average है तो अक्सर ये इंडिया के खिलाप अच्छा perform करते हैं तो आप इनको आप safely ले जा सकते हो small league और grand league दोनों जगें ट्राइ करना है जबकि अगले player bane stock है recent perform देख सकते हो वैसे balling recent में नहीं कर रहे हैं हो सकता है इस match में करें तो काफी अच्छे pick रहेंगे वैसे मैं informed telegram पे कर दूँगा अगर इसका last कुछ news आता है वैसे hit to hit 14 match में 773 run है 49 coverage है recent perform देखोगे काफी अच्छा है लगतार perform कर रहे हैं तो इसका आप screenshot ले लेना hit to hit 5 match में 19 wicket है इसको आप trump card बना सकते हो काफी अच्छे pick हैं और recent में अच्छा कर रहे है wicket मिलने की संभावना रहेगी अगले player Anderson है जिनको मैं अपने team में try करूँगा ही recent perform उतना खास नहीं है फिर भी average मान कर चल सकते हो hit to hit 16 match में 58 wicket है और venue पे कोई match नहीं खेले अगले player Mark Wood है decent perform इनका भी ठीक है जबकि hit to hit 1 match के लिए है 5 wicket है venue पे कोई match नहीं के लिए player रिहान अहमद है जो कि एक ही match के लिए है बेने श्टॉक बैटिंग सेक्षन में और सुभम गिल को रखा हूँ यहाँ पे रोही सर्मा और जैसवाल दोनों को drop किया हूँ बहुत बरा risk है आप सेब जाना चाहें रोही सर्मा को try कर सकते है वैसे captain जोई root को बनाया हूँ जबकि जडे जाक वाइस captain आप वाइस captain असवीन को भी बना सकते हो बैटिंग से support देने वाले हैं जबकि balling अच्छा करते हैं एगेस्ट में इस venue पे भी इनका अच्छा perform रहता है लोरेंस और यहाँ पे अंडर सन जो कि unique player रहेंगे जबकि सिराज और जस्प्रीत भूमरा common player हैं लगभग सारे लोग ले कर आएंगे Mark Woods के साथ तो यह दो player unique है small league के लिए जो कि batting section से player को drop करके मैं small league के team बनाया हूँ तो यह small league के हिसाब से थोड़ा unique है जो small league में आपको win करा सकते है किसी भी opponent को हरा सकता है यह team लेकिन toss factor रहेगा toss के बाद final team telegram पे दे दूँगा जबकि grand league की बात करें तो grand league में पूरा इंडिया के favor में यह team बनाया हूँ और इंडिया के baller को भी लिया हूँ इंडिया के अगर top order सारे अच्छा perform करते हैं तो एक बड़ा target set कर सकते है उस condition में सामने वाली team का ज़्यादा विकेट गिरेंगे और second inning में भी इनका ही ज़्यादा विकेट गिरेंगे तो उस condition में यह team है वैसे आप grand league की team combination बनाते हो तो आप against team में जैसे कि इंडिया के player को flop करके आप England के player को इसी तरह favor देकर इन ही के baller को लेकर आप second grand league की team बना सकते हो फिलहाल यह मेरी initial team है वैसे captain wise captain की बात करूँ तो आप सुभम गिल जो रूट जडेजा साथ में सिराद जैसे player को आप बना सकते हो grand league में captain wise captain तो यह initial team है grand league और small league की इसे आप team join कर सकते हो final team के लिए आप मेरा telegram जरूर join कर लेना उमीद करते हैं आप join कर लिए होंगे वीडियो को like comment कर देना ओके thank you